दोस्तों, किसी प्राचीन ऐतिहासिक मंदिर में घूमते हुए अचानक आपकी नज़र कुछ ऐसी मूर्तियों पर पड़े तो शायद आप दंग रह जाएँगे। मंदिरों पर कामुक मूर्तियाँ या कलाकृतियाँ प्राचीन भारत के लिए नई बात नहीं है और खजुराहो से कोणार्क तक आपने ऐसी तस्वीरें खूब देखी होंगी। लेकिन आज हम आपको जिस मंदिर की कामुक नक्काशी के दर्शन करा रहे हैं, वो सुदूर दक्षिण भारत में है, जहाँ ये नक्काशी बाहरी दीवारों के बजाय मंदिर के भीतरी हिस्से और खंभों पर है। ये है कर्नाटक के विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल Hampi का विट्ठल मंदिर। यूनेस्को के विश्व धरोहरों में शुमार Hampi विजयनगर साम्राज्य के वैभव और उन्नति के अवशेषों के लिए जाना जाता है। यह मंदिर विशेष रूप से अपने प्रांगण में मौजूद पत्थर के रथ यानी स्टोन चैरियट के लिए जाना जाता है, लेकिन मंदिर की अपनी स्थापत्य शैली, भव्य संरचनाएँ और कलाकृतियाँ लोगों को बरबस खींच लाती हैं। भगवान विष्णु को समर्पित यह मंदिर खजुराहो और कोणार्क सूर्य मंदिर के बाद का है। ऐसे में उन मंदिरों के मैथुनी चित्रण और उनके सामाजिक सरोकारों से विजयनगर साम्राज्य कैसे अछूता रह सकता था। Hampi के सभी मंदिरों में कहीं न कहीं ऐसी कामोत्तेजक नक्काशी के दर्शन हो ही जाते हैं। यहाँ ऐसी मैथुनी मूर्तियाँ या आकृतियाँ बहुत कम संख्या में हैं या कह लें कि अन्य मूर्तियों के मुकाबले इक्का दुक्का ही हैं। लेकिन तत्कालीन समाज में इनकी अपनी आवश्यकता और अहमियत रही है और उन विशेष उद्देश्यों और संदेशों के साथ ये नक्काशी यहाँ भी की गई है। प्राचीन स्रोतों और इतिहासकारों से पता चलता है कि तत्कालीन समय में काम को लेकर आम आदमी में पापबोध के चलते लोग विवाह के बाद भी लैंगिक संबंधों से दूर ही रहते थे। इससे जनसंख्या घटने जैसी कई सामाजिक और राजनैतिक चुनौतियाँ पैदा हो गई थीं। जनमानस विशेषकर महिलाओं को संसर्ग के लिए प्रेरित या शिक्षित करने और उनके मन में व्याप्त अपराध बोध खत्म करने के लिए ही ये मूर्तियाँ इन पवित्र जगहों पर बनाई गईं। भारतीय आध्यात्म में काम को चार पुरुषार्थों में से एक माना गया है। ऐसे में काम की महत्ता को समझाने या इसके प्रति आम जनमानस को जागरूक करने के लिए इन मंदिरों से बेहतर और प्रभावी जगह कोई और नहीं हो सकती थी। ये ब्रिटिश महिला भारतीय मंदिरों में ऐसी कलाकृतियों को लेकर काफी जिज्ञासु रही है और यहाँ इन पर गहन अध्ययन कर रही है। अपने गाइड की मदद से वह मंदिर के कोने-कोने तलाश रही है, जहाँ ऐसी आकृतियाँ या मूर्तियाँ बनाई गई हैं।
मंदिर से जुड़े स्थानीय जानकार बताते हैं कि तत्कालीन समय में बाल विवाह के चलते लंबे समय तक पति पत्नी कामक्रीड़ा से दूर रहते थे। कई बार यौन क्रियाओं के लिए परिपक्व उम्र तक आ जाने पर भी वे इस ओर उन्मुख नहीं हो पाते थे। ऐसा रूढ़ियों और शर्म झिझक ही नहीं, अज्ञानता के चलते भी होता था। ऐसी युवा पीढ़ी की यौन शिक्षा या प्रेरणा के लिए भी ये मूर्तियां बनाई गई थीं। यहाँ के गाइड भी बताते हैं कि शादीशुदा जोड़ों को उनके माता-पिता अपने साथ इस मंदिर में लाते थे ताकि वे यौन क्रियाओं के प्रति जागरूक हों और वंश वृद्धि हो सके। यहाँ ऐसा हाल के दशकों तक होता था। स्थानीय ग्रामीण भी इन मूर्तियों की इस महत्ता और उद्देश्य को स्वीकार करते हैं।